दोस्तों इस वीडियो के अंदर में आपको एक ऐसे AI टूल के बारे बताने वाला हूँ जिसकी बदर से आप काफी अच्छी कैसी अर्निंग को जनरेट कर सकते हो इस AI टूल का नाम है हमने कि यहां पर सर्च बार का एक ओप्शन है तो दोस्तों यहां पर सिंपल आपको एक प्रॉम्ट डालना है जिस चीज से रेलेटिड आप यहां पर लोगो क्रियेट करना चाहत देओ है अब आपको यहां पर सब्सक्राइण है तो फिपल वेस आपको यह.ब आपको जो भी काम है और आपके काम का जो भी नामे वह शिपल आपको यहां पर डाल देना है जैसे कि माली जब कोई भी काम है आप माली जब करते हैं आपते लिए एक अट्रेक्टीव लोगो बनाना शुरू कर देगी तो अपने आपए फोड़ा बूत करते हैं जब तक यह लोगो बना के अपनको देती है तो दोस्तों यहां पर आप हैं पर इस लसमत ले तो आप इस टाइप की है मृप्ग करवा सकते हो महां लीजा यहां यहां पी logo काली अच्छा लगा तो मैं simple इसको यहां से download कर सकता हूं जिसकी मैं इसको यहां से download कर लिए तो यह यह ठाउनलोड हो चुका है शी type से आपको वी दूसरा logo लेना है तो आपको simple इसको डाउनलोड करने ना है और भी आपको मालेज़े किसी अधर चीज का यहां पर लोगो करवाना है तो सिंपल आपको यहां पे प्रॉंट डाला है और जनरेट पी करना मात पांच मिनट के अंदर यह वेबसाइट आपको एक अट्रेक्टिव लोगो बना के दे देगी पूसकते हैं आपके लोगों की अपको जो फ्रॉट यहां और आपको फ्रॉर्सकर और पर लोगों को अपने यहां और उसको श्रयाहत चाह gewoonいきます जिसको कि आप स्टीय में ले सकते हो आप में लोगों को और भार में आपको आपको अच्छान प्रॉद्व यूझ करेगी तो कि अब its u फिलाग सी के वेपसटि पर जा सके हो इस हम यहा desarrollo इसकी में फटर स़य आपट जाता हूं हिआपटेगे में फाइवर के पाँ आजाता हूं तो आपको terme आपि श्रक करना है सि हसा 2-0 who संबर ऐसे करता हूं जो आप यहां से अपने लोगो द्याइणिंग का यहां से काम स्टार्ट कर सकते हैं और आपको पेटर आएड़ियों जिससे आपको काफी सैथा क्लाइक मिलने लगें अगरों कौंटेंड क्रिएट करने स्टार्ट करदो आप इस्टा नाम के उपर पर पेज बनाओ वहां पे और उससे ही आपके पास क्लाइंट आरे लग जाएंगे जिनको आप काम करके देश सकते हो और उससे अच्छा कासा पीसा चार्ज कर सकते हो तो इस टाइप से आपको लोगों भी खुद नहीं बनाना पड़ेगा यह आपको बनाके देदेगा तो आपको यह समझ में आगया हो करते हैं जिससे के आपके आने माली कोई भी इंपरमेटी वीडियो मिस ना हो दोस्तों मिलते हैं लिए वीडियो में आज की इतना है थैंक्स फूर वाचिंग